कि अलो दोस्तों कैसे आप लोग आसा करता हूं आप लोग स्वस्तों के हैं दोस्तों आज आयो में वाकिंग करने के लिए सामके टैम पर वैसे आता हूं तो इसलिए मैं कहना चाता हूँ तो इसके लिए जरूरी है कि आप लोग वाकिंग कीजिए और वाकिंग बहुत ही इंपोर्ड़ेट इससे ब्रेट सर्कुलेशन और आपकी जो ब्रेट का सर्कुलेशन सही होता है और आपनी खुद की जो एक्टिवेटी रहती है जैसे कई ल में ज़रूरी है तुम यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग शाम के टायम पे कम से कम अपने के लिए आदा घंटा ज़रूर निकाले तो मैं सुचता हूँ कि वह प्ली भींवार्यों से जो हमारे बास उनसे धूर सकता है और हेल्यथी हो सकता है तो यही है कि तकरिबन थोड सब्सक्राइब बनाई और तक्रिवन में यह पिर कहना चाहता हूं कि आप उन रोड़ों पे वाकिंग किजिए जो कि मतलब काफी वैसी रोड हो जैसे मतलब बीजी रोड हो जिसमें कि ट्रैफिक चलता हो या मतलब पॉलिशन हो क्यों कि जब आप वाकिंग करते हो तो उस वा करने के बाद आते हो तक्रिमन आप अपनी स्टेचिंग मैंने पहले वी एक पहले वाली वीडियो में बता है था आप अपनी स्टेचिंग अगेरा जो भी आप जितना आप से हो सके नौनमली करो और अपने लाइफ को सुन्दर बनाई है हेल्थी रहे नमस्य दोतों जैहिन कि अजार आप पाते हैं तो सांब कर गया है आपको टैम मिलता है तो सबसे हमारी खुद का है है्ट है अगर हमारा है अगर सभी है तो सब कुछ सई है तो इसलिए मैं कहन चाता हूँ एसके निए जरूरी है किक आफ लोग वाकिंग कि抱omorph टिया ऑर बहुन वैट सरकलेशिंस और आपकी जो ब्रेट का circulation सही होता है और आपनी खुद की जो activity रहती है जैसे कई लोग ऐसे होते हैं जो आपिस हो में या ऐसे वहर करते हैं जिमें कहीं मतलब मतलब कोई मुमेंट नहीं होती है तो तो उस मुमेंट को complete करने के लिए या अपनी बदन को मतलब flexibility या active करने के ल लोग सामके टाइम पर कम से कम अपने के लिए आदा घंटा ज़रू निकले क्योंकि जिस इनसान ने आपने के लिए आदा घंटा निकाल लिया तो मैं सोचता हूं कि वह कम से कम अपनी बीमारियों से जो हमारे पास उनसे दूर है सकता है और healthy हो सकता है तो यही है कि करों की जो कि मतलब आध काफी वैसी रोड जी सब Judaism के घंटा हो यह मतलब एक पहले वाली वीडियो में बताए था आप अपनी स्ट्रेचिंग अगेरा जो भी आप जितना आप से हो सके नॉर्मली करो और अपने लाइफ को सुंदर बनाए है यह थी रहे नमस्य दोतो जैहिन